हलो एवरीवन वेल्कम बैक टो मैं चानल में नाम इसने और आप देख रहें अबन लाइफ आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे सो आज में लेकर आई हूँ एक और यूसफुल वीडियो जहां पर हम बात करने वाले हैं कुछ अमेजिंग यूजिस अलवरा जेल के उसकी हम बात करेंगे सो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप में चानल पर नए है तो इसा सबसाइब जरू कर लीजेगा और इस तरीके की और भी अच्छी वीडियो फैशन लाइफस्टाइल ब्यूटी डियाइवार रिलेटेड वीडियो आप देखना चाहते हैं अगि चले वीडियो को मिल चाये है चले वीडियो को चाहिए जिए से अबहुत जादाभ आपकी 6 शुरू कर्ताना जहिने साधल प्रापटिस १रा आपकी 3 अघजिये धनल होता है जए Heidya टो पाल्स केयि वहत जादा इस संभिश को सुन भूश जो भालब यह च्छाइन स व्चुछ शिक्स अमेजिंग यूज़ज अ अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं अगर अपको डेर्यक अच्छ नहीं हूब तो आप इसको पैस्पैक में मिला सकते हैं अलोवरा जल जो होता है मौस्टराइजिंग होता है अक्ने के लिए बहुत जादा अच्छा है क्योंकि इसमें अंटी बैक्टिरल प्रोपटी होती है अक्ने ट्रीट करने के लिए बहुत जादा इसकिन को एजिंग से प्रेवेंट करने के लिए बहुत जादा आच्छा क्यो अगर नहीं तो आप अलोवेरा जेल जो मार्खिटों मिलते हैं वो यूज कर सकते हैं करेंटली जो मैं यूज कर रही है गुडवाइब जेल जिसमें पैरेबिन्स नहीं है सलफेट्स नहीं है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर इसमें कलर भी नहीं है तो बहुत उसको भी आप अच्छी तरीके से यूज कर सकते हो सेकेंड जो यूज है अलोवेरा जल का वो है हैर के लिए आप इसको as a hair mask यूज कर सकते हो आप चाहें तो डायरक अलोवेरा जल as a hair mask डिरेक्ली अपने हैस पे लगा सकते हो शावर के around half an hour या one hour पहले या फिर किसी homemade mask में इसको mix कर सकते हो जैसे कि banana mask अगर बनाते हो या फिर honey mask बनाते हो तो आप उसमें इसको mix करके अपने हैस पे लगा सकते हो अपके हैस को यह मौशराइस करेगा अगर आपके डल और फ्रीजी हैस तो आपको यह मौशराइस करेगा मैनेजबल बनाएगा और बहुत ही soft and smooth बनाएगा antibacterial properties होती है आपको dandruff treat करने के लिए भी aloe vera gel useful है तो आप इसको डिरेक्ली भी अगर scalp पे लगाते हो तो कोई आपको scalp पे इचिंग नहीं होगी कोई भी issue नहीं हुआ in fact जो dandruff है वो treat करने के लिए बहुत ज़्यादा help होगी समझ में अगर आपको scalp पे इचिंग हो रही है आप aloe vera gel as a mask hairs पे लगा सकते हो and then within half an hour या 60 minutes में उसको wash off कर सकते हो थर्ड जो यूज है aloe vera gel का उसको आप as a heat protector यूज कर सकते अपने hairs के लिए अगर आप कोई hair styling tool यूज करते हो जैसे की straightener है या color है या किसी और तरीके का hair styling tool है उसके पहले आप जो hair protect spray यूज करते हो उसके पर आप aloe vera gel यूज कर सकते हो जो की natural भी रहेगा and आपके hair को soft and smooth भी बनाएगा and जो heat है in styling tools में से उससे प्रिवेंट उसके damage से प्रिवेंट करने के लिए भी आपको help करेगा अगें यह बहुत ही सादा amazing use है आप किसी भी hair styling tool यूज करने के पहले बालो में यूज कर सकते हो नेक्स जो aloe vera यूज है वह है as a nail and cuticle cream आपको अलग से कुछ nail and cuticle cream बाय के ज़रोत नहीं है अगर आपके nails or cuticles जो है बहुत जादा dry रहते हैं बहुत जादा मॉस्ट्राइज हो जाएंगे hydrated हो जाएंगे और बिल्कुल भी dry feel नहीं करेंगे नेक्स आप यूज कर सकते हो eyebrow gel and aloe vera gel as a eyebrow gel so अगर आपको eyebrow set करने में problem होती है तो आप aloe vera gel को ही as a eyebrow में लगा करके पूली से इसको ठीक करके आप उसको eyebrow gel भी यूज कर सकते हैं बहुत ही अमेजिंग यूज है यह भी नेक्स आप यूज कर सकते हैं aloe vera gel को for your cracked heels so अगर आपकी heels जो है वो cracked रहते हैं dry रहते हैं specially you know winters में आप aloe vera gel यूज कर सकते हो क्योंकि anti-inflammatory antibacterial है so उसको treat करने में help करेगा and aloe vera gel hydrating होता है moisturizing होता है तो आपको आपके जो dry heels है उसको भी moisturize करने में hydrate करने में बहुत जादा help करेगा यह भी बहुत जादा अच्छा यूज का बिल्कुल ट्राइक करके देख सकते हो यह ते कुछ amazing uses aloe vera gel के I hope आपको वीडियो helpful रहा होगा अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो इस लाइक जरूर कर दीजेगा मैं मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई